नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है नवरात्र के दौरान जो है मासिक धर्म में क्या हम पूजा पाठ कर सकते हैं, या जब हम कोई पूजा पाठ यज्ञ करते हैं तो महिलाओं के लिए विशेष तौर पर कितने दिनों की गैप होनी चाहिए, या मासिक धर्म में पूजा पाठ करने की सही विधि क्या है। सबसे पहले तो हमारे शास्त्रों में जो बताया गया है या पुराने लोग जो कहते हैं कि हमें जो है मासिक धर्म के दौरान जो है पूजा पाठ बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए? कई लोग जो है ये गलत तरीके से सोच लेते हैं कि महिलाओं को रोका टोका जा रहा है, शायद इसलिए कहा जाता नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शास्त्रों में इसका उल्लेख आपको जो है बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इन सात दिनों के दौरान जो है महिलाएँ बहुत रूप से जो है शक्ति का रूप बन जाती हैं, यानी कि उनके अंदर से ऐसी ऊर्जाएँ निकलती हैं जो कि वातावरण को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रूप से प्रभावित कर लेती हैं। इस दौरान कई महिलाएँ जो हैं बहुत सी ऐसी शक्तियों के प्रकोप में भी आ जाती हैं जो नहीं आना चाहिए। तो इसीलिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि इन दिनों में हमें जो है ख़ास तौर पर बाल खोलकर बाहर नहीं जाना चाहिए, ज़्यादा परफ्यूम का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे समय में अगर हम सुनसान जगहों पे भी जाते हैं तो बुरी शक्तियां भी हमारे प्रभाव में आ जाती हैं, यानी हमारी ओर आकर्षित हो जाती हैं। तो ये जो समय होता है ये आपकी ऊर्जाओं का समय होता है, तो ऐसा माना जाता है। या इसका अगर हम बहुत सिंपल सा उदाहरण देखें तो आपने कई बार देखा होगा, अगर आपके घर में अचार, पापड़ या बड़ियाँ बनती होंगी, ऐसा जब हम घर के सामान बनाते हैं तो इन दिनों में अगर कोई महिला पापड़ के करीब आ जाती है या अचार के करीब आ जाती है या उनका हाथ लग जाता है तो वो उसकी ऊर्जाओं के प्रभाव में आकर जो है अपना रूप बदल देते हैं। ये बहुत सिंपल सा आ, ये एक्सपेरिमेंट है, आप कर कर देख सकते हैं। तो इसीलिए माना जाता है जब हम पूजा पाठ में इस समय पर पूजा पाठ करते हैं तो हमारी ऊर्जाएं जो है कहीं ना कहीं देवीय शक्तियों को जो है पीड़ा देने लगती हैं। तो ये जो समय होता है आपके आराम का समय होता है, आप जो है ऑलरेडी बहुत ऊर्जाओं से भरपूर होती हैं, तो इस समय पर सिर्फ जो है अपने सिर को हमेशा वॉश रखें, यानी कि अगर तीन चार दिन जितने दिन भी आप जो है इस पीड़ा से गुजरती हैं तो आपको इस समय पर अपने सिर को सदैव धोकर रखना चाहिए, क्योंकि इस समय पर आपको जो है ऊपरी ओर से भी जो है शांति प्राप्त होती है। तो जी बिल्कुल इस समय पर हमें पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए, पूजा के किसी सामान को हाथ नहीं लगाना चाहिए। कान्हा जी की सेवा जो लोग करते हैं या जिन्होंने अपने घर पर कान्हा जी की सेवा या लड्डू गोपाल की सेवा, सेवा ले रखी है, तो बहुत से लोग जो हैं तीन दिन की गैप करते हैं, बहुत से लोग जो हैं चार दिन की गैप करते हैं, ये आपके ऊपर है इस समय पर, परंतु आपको एटलीस्ट जो है चार दिन की गैप ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने घर में आपने भगवान को स्थान दे रखा है तो आपको जो है उनकी पीड़ा का भी ध्यान रखना होगा। जैसे भगवान हमारी रक्षा करते हैं या भगवान हम सदैव हमें याद रखते हैं, तो क्यों ना इन चार दिनों का गैप छोड़कर ही आप पूजा पाठ करें, जिससे कि आपके जीवन में जो है खुशहाली सदा सदा के लिए बनी रहे।
भाइयों और बहनों, जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा गया था वो पूछा गया था कि जब हम उपवास या व्रत करते हैं तो जैसे कई महिलाएं होती हैं जो 11, 21, 51 या निरंतर उपवास करती हैं या व्रत करती हैं, तो वो कैसे नियम का पालन करेंगी मासिक धर्म और periods के दौरान। तो आप क्या करेंगे, जैसे आपने सात उपवास कर लिए हैं और सात उपवास या व्रत के बाद आपके periods और मासिक धर्म आ जाते हैं, तब उसके बाद जो है आप सात दिन का गैप रखेंगे। कोई भी व्रत हो, सात दिन का गैप ज़रूरी माना जाता है पूजा पाठ के लिए। और उसके बाद के जो दिन होंगे वो जब आप व्रत करेंगे तो आठवां उपवास ही गिना जाएगा। यानी कि अगर आप सोमवार के उपवास कर रहे हैं तो आप सोमवार के बाद जैसे आपने उपवास कर लिया उसके बाद आपको मासिक धर्म आया है, तो भले वो आने वाला सोमवार इस दौरान का ही होगा, यानी मासिक धर्म और periods का होगा, तो उसे आप छोड़कर उससे अगला जो सोमवार होगा उसे आठवां अपना व्रत मानकर ही इस व्रत को जो है कंटिन्यू करेंगे। ये सिंपल सा नियम है, हर पूजा पाठ में सात दिन का गैप देना बहुत ज़रूरी होता है। इसका वर्णन भी आपको शास्त्रों में मिल जाएगा। कई लोग जो है इन नियम को नहीं मानते हैं क्योंकि उनका मानना होता है कि ये जो क्रियाएं हैं ये प्राकृतिक क्रियाएं हैं, तो हम इतना परहेज नहीं करेंगे, भगवान के ही बच्चे हैं। जी बिल्कुल, आप भगवान के ही बच्चे हैं, परंतु जो नियम बताए गए हैं उनका वर्णन करना, बताना ज़रूरी होता है। मानना ना मानना हर मनुष्य की अपनी एक इच्छा होती है, तो आप माने या ना माने, क्योंकि ये बहुत से सवाल आए थे कि इस दौरान क्योंकि नवरात्र आने वाला है, करवा चौथ आने वाला है, दिवाली का पूजन आने वाला है, तो हमें जो है मासिक धर्म या periods के दौरान पूजा पाठ कैसे करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात, अगर करवा चौथ के दौरान आपका पीरियड या मासिक धर्म आ जाता है तो आप व्रत करें, आप बिल्कुल तैयार हो, परंतु जहाँ पूजा पाठ हो रही होगी वहाँ पर आप नहीं जाएंगी, इस बात का ध्यान रखें। नवरात्र में भी आप व्रत या उपवास रखना चाहती हैं तो आप व्रत उपवास रख लें, परंतु माता रानी के पास जो है आप बिल्कुल ना जाएं, क्योंकि जो आदि शक्ति या नवरात्र के जो पूजा पाठ होते हैं ये बहुत शक्तिशाली होते हैं। अखंड दीपक जो होता है बहुत शक्तिशाली माना जाता है, इसीलिए इस दौरान आपकी ऊर्जाएं अगर बहुत ज़्यादा प्रबल रूप से आई हुई होती हैं, आपके अंदर शक्तियां उजागर होती हैं, यानी कि आपकी ऊर्जाओं का प्रभाव बहुत ज़्यादा हो रहा था, और आप जब इन शक्तियों के साथ आदि शक्ति की भी पूजा उपासना करने लगते हैं तो कहीं ना कहीं ये गलत साबित हो जाता है। तो सिर्फ इतना सा ध्यान रखें आप, ये छोटा सा नियम है, सात दिन का गैप रखें। लड्डू गोपाल या कान्हा जी की सेवा करते हैं तो तीन दिन या चार दिन का गैप रखकर उसके बाद आप पूजा पाठ कर सकते हैं, परंतु शिव जी, विष्णु जी, आदि शक्ति, महालक्ष्मी और जो है हनुमान जी की सेवा करते हैं या श्री राम की सेवा करते हैं, इनके दरबार में जाते हैं, तो सात दिन का गैप मंदिर जाने में भी यही गैप जो है माना जाता है। इतना वर्णन आपको जो है आसानी से कहीं भी मिल जाएगा। तो मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।